हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप ही के चैनल ट्रेडर जोन में। आज हम बात करने वाले हैं reliance communication के बारे में। क्या Latest news निकल कर आई है, आज का परफॉर्मेंस कैसा था और कल इसका परफॉर्मेंस कैसा हो सकता है, इसके बारे में सारी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। वेल फ्रेंड्स, ये एक ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आई है reliance communication में, जिसकी वजह से अपर सर्किट पर अपर सर्किट लगता जा रहा है। कई लोगों के मन में सवाल होगा कि कब तक ये अपर सर्किट लग सकता है और कई शेयर होल्डर्स जो बॉटम लेवल पर परचेस करके हैं उन्हें एक अच्छा खासा प्रॉफिट दिखा रहा होगा। वो लोगों के मन में सवाल है कि कब तक ये प्रॉफिट दिखाएगा और क्या इसमें lower circuit का भी दौर स्टार्ट हो सकता है। और कई लोग इसमें ऑर्डर प्लेस करना चाह रहे हैं लेकिन ऑर्डर प्लेस नहीं हो पा रहा है क्योंकि शेयर्स अवेलेबल नहीं है। वेल फ्रेंड्स, हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे कि आप कैसे ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं अपर सर्किट में भी, और आपके सारे सवालों का जवाब हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, पहले तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि आपको इसी तरह के Latest news और एनालिसिस सबसे पहले मिले। न्यूज से पहले हम आज का परफॉर्मेंस देख लेते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस था reliance communication का। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसने क्लोजिंग दी है थ्री रुपीज सिक्सटी फाइव पैसे पर और आज भी एक अपर सर्किट देखने को मिला। लगातार कई दिनों से इसमें अपर सर्किट पर अपर सर्किट लग रहे हैं फ्रेंड्स। ये ओपन ही हुआ था थ्री रुपीज सिक्सटी पैसे पर और ये हाई लगाया थ्री रुपीज सिक्सटी फाइव पैसे और लो लगाया था थ्री रुपीज सिक्सटी पैसे। मात्र ना के बराबर मूवमेंट था इसमें और मुझे लगता है कि कुछ और दिन इसमें अपर सर्किट पर अपर सर्किट लग सकता है फ्रेंड्स। उसके पीछे एक स्ट्रॉन्ग रीजन है जो कि हम आगे वीडियो में बात करेंगे। चलिए हम एनएसई के वेबसाइट के बारे में बात कर लेते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस था आज क्वांटिटी वाइज। जैसे कि आप देख सकते हैं कि क्वांटिटी ट्रेडेड है one crore twelve lakhs twenty five thousand की इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है seventy five lakhs fifty three thousand की इसमें डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज में बात की जाए तो sixty seven point two nine percent की डिलीवरी उठाई गई है फ्रेंड्स, जो कि बहुत ही अच्छा परसेंटेज है। अगर हम बीएसई के वेबसाइट के बारे में बात करें तो fifty lakhs twenty seven thousand की इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है forty four lakhs thirty eight thousand की इसमें डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज में देखा जाए तो eighty eight point two eight percent की इसमें डिलीवरी उठाई गई है फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छी डिलीवरी उठाई जा रही है। इसका क्लियर इंडिकेशन है कि इसमें तेजी और कुछ दिन चलेगी फ्रेंड्स। हमें वॉल्यूम पर भी नजर रखनी होगी। अगर आप ऑलरेडी इसमें पोजीशन बना चुके हैं तो वॉल्यूम पर एक नजर रखिए। जैसे ही वॉल्यूम डिक्रीज होती है तो एग्जिट करने के लिए सोचिएगा फ्रेंड्स। और मुझे लगता है कि यह अपना 52 वीक हाई भी ब्रेक करता हुआ दिख सकता है friends in the near future, अगर ये न्यूज एग्जीक्यूट हो जाती है। चलिए हम देख लेते हैं कि क्या न्यूज निकल कर आई है reliance communication में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि NCLT to hear Reliance Communication case on July 15। जुलाई 15 को एनसीएलटी reliance communication का केस की हियरिंग होगी। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि बैंक्रप्सी कोर्ट ने डॉट को एक्सप्लेनेशन मांगा है कि क्यों reliance communication को लाइसेंस नहीं दिया जा सकता। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि last Thursday the bankrupt telco information NCLT that DOT is unlikely to renew Reliance Communication licence on July 27 and when they expire and if that happens there will be nothing left in the carrier to sell. तो reliance communication यहाँ एनसीएलटी के द्वारा डॉट तक पहुंचकर अपना लाइसेंस रिन्यू करवाने की कोशिश कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो मुझे लगता है कि इसमें उन्हें सफलता मिल सकती है, जिसकी वजह से तमाम ऑपरेटर्स ने इसमें बाइंग का पोजीशन बना चुके हैं और आपको हर रोज अपर सर्किट पर अपर सर्किट देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप यहाँ पढ़ सकते हैं कि the National Company Law Tribunal will hear on July 15 Reliance Communication resolution professional Deloitte's plea fearing that the telecom department will cancel the bankrupt. तो यहाँ पे हियरिंग होगी जुलाई 15 तारीख को रिलायंस कम्युनिकेशन और एनसीएलटी के बीच, जो लाइसेंस रिन्यू करने से इनकार कर दिया था डॉट ने, उसके बारे में मैक्सिमम लोगों को ऑलरेडी पता चल चुका है कि एनसीएलटी की तरफ से जो केस होगा वो रिलायंस कम्युनिकेशन के फेवर में होगा, जिसकी वजह से इसमें कई लोगों ने अपना पोजीशन बनाकर रख लिया है फ्रेंड्स। और मुझे लगता है कि ये अपना 52 वीक हाई भी ब्रेक करता हुआ दिख सकता है अगर इसे लाइसेंस मिल जाता है तो। जहां तक ऑर्डर प्लेस करने का सवाल है, कई लोगों ने क्वेश्चन भी किया था कि वो ऑर्डर प्लेस करने के लिए ट्राई तो कर रहे हैं लेकिन ऑर्डर प्लेस नहीं हो रहा है। उनके लिए एक सोल्यूशन है जो कि अपने जब मार्केट क्लोज हो जाती है उसके बाद आप एएमओ यानी कि आफ्टर मार्केट ऑर्डर लगा सकते हैं। जैसा कि मैं जीरोधा यूज करता हूं तो जीरोधा में यहाँ दिखाई दे रहा है कि जब आप बाय का विंडो ओपन करेंगे तो आपको रेगुलर कवर एएमओ करके दिखाई देगा। रेगुलर यानी कि आप जो रेगुलर ऑर्डर प्लेस करते हैं वो रेगुलर होगा और ये एएमओ आफ्टर मार्केट ऑर्डर है जो कि आप मार्केट आवर्स के बाद प्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे एएमओ में जाकर आपको अपनी क्वांटिटी देनी होगी। सपोज आप 1000 क्वांटिटी दे रहे हैं तो 1000 एंटर करना होगा और जो प्राइस पर मार्केट प्राइस पर अगर आप लेना चाह रहे हैं तो डायरेक्टली मार्केट क्लिक कर सकते हैं। अगर मार्केट क्लिक करेंगे तो जो भी प्राइस में मिलेगा वो एग्जीक्यूट हो जाएगा और अगर लिमिट ऑर्डर पर क्लिक कर कर ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको अपना प्राइस देना होगा और उसके बाद बाय, यहाँ पे एक नीचे बटन है जो कि बाय, उसे क्लिक कर देना होगा, जिससे आपका ऑर्डर मॉर्निंग आवर्स जो कि 9 से 9:15 तक होता है उसमें एग्जीक्यूट होने की संभावना रहती है फ्रेंड्स। तो इस तरह आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपसे लगातार कह रहा हूँ फ्रेंड्स, अगर ये लाइसेंस रिन्यूअल हो जाता है रिलायंस कम्युनिकेशन का तो ये 52 वीक हाई भी ब्रेक करता हुआ दिख सकता है, लेकिन ये पेनी शेयर है तो हमें इसमें कॉशियस होकर ट्रेडिंग करनी होगी, क्योंकि जिस तरह अपर सर्किट लगता है उसी तरह lower circuit भी लगने की संभावना रहती है फ्रेंड्स। हमें स्मार्टली इसमें ट्रेडिंग करनी होगी और आपको पता ही है कि इसके फंडामेंटल्स भी उतने स्ट्रांग नहीं है। Based on the news run कर रहा है ये पर्टिकुलर शेयर, ये भी बताना मेरा फर्ज था जो कि आपको बता चुका हूँ फ्रेंड्स। ये तो मेरे व्यूज थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर ही इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव दिखा तो लाइक करके इनकरेज करिए और इसे शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की लेटेस्ट न्यूज और एनालिसिस सबसे पहले मिले।